है यह लोगे सेन विल्कम टू मैं चैनल तो इस वीडियो में बताने मैं आपको बताने बाला हूँ कि आप ड्रीम इलेवन से क्या से टीम बना सकते हो बहुत ही अच्छा विंड कर सकते हो तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा तो ड्रीम इलेवन का जो ऑफिशल जो ड अगर आप नीचे की डिस्क्रिप्शन पर जाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का एक लिंक मिलेगा जैसा कि आप देख सकते हो यहां से यहां तक एक लिंक है ठीक है तो इसे पर जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद आप यांस आप इंस्टाल कर लोगे उसके बाद आप आपको क्या करना पड़ेगा रिफर कोड़ पे जो यह देख रहे हो आप रिफर कोड़ पे जो आप यह देख रहे हो इसे आपको कौपी करना पड़ेगा कौपी करने के बाद आप क्या कर सकते हो आप जैसे ही जो की ड्रीम 11 की अप्लिकेशन को खोलो गए तो जैसे आप य यहां पे रिफर एंट एंट्री कोड जो अगर आप नहीं डालेंगे तो आपको 100 का कैस्ट बोनस नहीं मिलेगा आप अगर मेरे अगर आपके पास कोई कोड नहीं है तो आप मेरा यूज कर सकते हो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो तो जैसे आप यहां पर अपलाइक करोगे तो यहां पर आपका जो है मेरा नाम जो है आजाएगा ठीक है तो अगर आपके पास यह नहीं आएगा तो आपको जो है डिफर जो यहां पर देख सक तो इस तरह से आप अपना काउंट बना सकते हो ठीक है तो जैसे कि मैं आपको पहले मैंने आप मेरा काउंट बना दिया है तो मैं आपको ले जा रहा हूं डायरेट मेरा जीमेल अकाउंट से ठीक है तो आप मैं आपको दिखाना वाला हूं कैसे आप टीम बना सकते हो ड्रीम पर कैसे लीग को जोईन कर सकते हो तो फ्रहेंज जैसे कि मैं आपको एक रिसेंट मैच के एक्जमपल दे रहा हूं तो यह मैच जो है अभी करीबन जो है कल सुरू होने वाला है बाइस गंदे बाद तो जैसे आप यहां पर क्रेडिट टीम पर क्लिक करोगे हाला कि आपके पा तो जैसे कि मैंने यह आप पर व्र्ण टे लर को लिआ है ठीक है तो किसी एक Weぎ kingdom कैपर को चूस करना पड़े उसके बाद यहां पर आप बैसमंन से आप यहां पर देख सकते हो हुए यहां पर आप मिनमाम जो है तीन मैक्समन को चूस कर सकते हो और मैक्सिमं मांड बटिंग चूज कर सकते हो तो जैसे म को यह पर आ इवेन क्लिक जो भी अच्छे पर में तो आप उसे जो ले सकते हैं तो में यहां पर इसमबल मैं आपको दिखा रहा हूँ इहां पर मीनिमम जो है एक अरूंडर लेना पर गारा और मेक्सिमम् जाब तीन अलड् настler को लें सकते हो तो यहां पर मैंकप में दो अंडर मैंने लिया होरा है तो इसके बाद आपको जो है अब देलके सकते यहां पे दो और यहां पे चार यानी छहार के साथ , यहनी तौनी आप योई प्ले सकते हो मैकसीमुम छफ्ल ले सकते हो तो आपको वाँ वहीं पे ह kos parked देख रहा होगा तो आपको केरडिट मिंटेन करके वह करना होता है तो legitimate Part 2 Credit मेंसे आजर को चूज़ करना पड़ता है तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था तो यहांपर यहां पर जैसे कि मैं पर 4 बॉलर्स को मुझे लेना पड़े गा तो यहां पर मैं कोई भी जो बॉलर जो कर सकते हो तो जासे कि मैंने यहां पर किया हुआ है तो उसके बाद यहां पर आप टीम देख सकते हो यह आप का टीम बन गया है आप यहां से जो है डिट कर सकते हो और इसे यहां से क्लॉनिंग कर सकते हो जो कि सेम टीम बन के आएगा लेकिन आपको जो है कैपने बस कैपने च देख सकते हो मेरा एक टीम बना हो चुका है तो आप मैक्सिमम जो है छे टीम बना सकते हो और कॉंटेस जोइन कर सकते हो यहां पर आपको यहां पर आपको दिख जाएगा कि आपने कितना कॉंटेस जोइन किया हुआ है तो यहां पर बहुत सारे है है तो ाूंद कर सकते हो जैसे कि आप देख सकते हो जैसे कि अगज मैंख्रम जो यह एक va टीम्न से रखांट में से जूए चाएगा तो यह तरह से आप जोएंड कर सकते हो तो मैं आपको यहां पर जो है पॉईन्ड सिस्टम के बारे में बात करने बाला हम तो तो चलिए देखते हैं पॉइंट सिस्टम यहां पर आप जाएंगे मोर में तो आपको पॉइंट सिस्टम की जो पूरी जो चीज आपको समझ में आ जाएगी तो फिलार मैं आपको एजा टी-20 के बारे में बता देता हूं तो अगर कोई बले बाद एक एक रांड करेगा तो आपको 0.5 पॉइंट मिलेगा बंट्री का बोनस पॉइंट होता है सिक्स का भी बोनस पॉइंट होता है आप सेंचुरी का फोर एंड सेंचुरी का एट पॉइंट होता है अगर कोई बैट्समें जीरो में आउट हो जाता है तो इसे आपको माइनस टू पॉइंट मिलेगा अगर कोई वाल्ल राउंडर आउंट हुथा तो जीटो पॉइंट रू मिलेगा यह जो बैट्समेन के आप सब कुछ देख रहे हो सिभाए जो ए इस्टाइक रेड एंडिस मेशल जो है जीरो में तो इसरी बैट्समेन अन बोल बैट्समेन अन ओल्ल राउंडर के लिए है हम्हाँ ओ ओ लॉंडर के लिए है है तो उयासे हैं और आप्त है तो कुछ बॉलर्स का पॉंट देया हुआ है फ्यलिंग का पॉइंट दिया हुआ है सब कुछ यहां पर पॉइंट जो दिया हुआ है आप यहां से आसानी से पर सकते हो तो फ्रेंट इस वीडियो में इतना है में आता है तो आपको ड्रीम 11 की सारी जो चीज़ है आपको समझ में आ गई होगी तो अगर आप अभी तक ड्रीम 11 जोइन नहीं चाहिए तो जोइन कर आप यहां पर देख सकते हो इसे प्रमोट कर रहे हैं तो आप समझ सकते हो यह कितने भरी चीज़ है तो यहां पर दिया हुआ है आप अगर 18 साल के हो तो ही खेल सकते हो लेकिन नौर्माली भी आप खेल सकते हो किसी की पैंकाउट को जो है वेनिफाइब करके तो फिरेंड इतनी अगला वीडियो में आपको बताम का क्यासे आप अपना बैंकाड और जो है बैंक अकाउंट बेनिफाइब कर सकते हो तो फिरेंड अगर आपने अभी तक इस वीडियो को इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि तो सब्सक्राइब कर लिए ताकि आपको इस तरह का बतारेम ल्टया हत वीडियो